हेलो फ्रीम्स, मैं अनामिका, मेरी कीचर में आप सरी का श्वागत है फ्रेंज, आज में योगी नीटी को बनाने वाला आयूमेदिक कार्खा की रेजबी लेकर आएं इसे रामदे वाबा ने भी बनाया है, आयूश मंत्रा ने भी बताया है कार्खा बनाने के लिए हमने एक पैन ले रखा है, पैस को हम अन करेंगे और इसमें हम डालेंगे इसमें सबसे पहले डालेंगे दाल चीनी एश्टीक, तो हम एश्टीक को दो सी चार टुपरी में तोड़के डालेंगे तो यहाँ पे हमने इसे तोड़ लिया है, उसके बाद हम इसमें दो पेजबत्ती डालेंगे यह सारे इंग्रिडियंच हीमनीटी को बढ़ाने वाला होता है यहाँ पे हम चार से छे लॉंग लिये हैं हम काढ़े में चार छोटी वाली इलाइची यानि कि हरी इलाइची डालेंगे दस से बाड़ा ब्लैक पेपर काली मिर्श और एक बड़ी वाली इलाइची तो इसे हमें थोड़ा सा क्रश करके डालना है जिससे सारे फ्लेवर अपने कारहा में आ सके तो यहाँ पे हम एक खल लिये हैं और इसमें इन तीनों शामगडी को डाल देंगे और इसे हम दरदरा कूटेंगे ज्यादा पौडर नहीं बनाना है क्योंकि अगर हम बच्चे को देते हैं तो यह मुझ में आएगा तो हम दरदरा ही कूटके डालेंगे तो आप देख सकते हैं हमने दोनों इलाइची फ्लाइड पेपर को दरदरा कूट लिया है अब हम इसे पाने में छोड़ देंगे साथ पे हम डालेंगे इसमें अद्रग तो यहां पे हमने एक इंच अद्रग का टुकडा लिया है एक ग्रेडर की मदब से इसे हम ऐसे घेश लेंगे अद्रग को हमें इसे ग्रेडर करके डाल देना है अब चाहें तो पूट के भी डाल सकते हैं पर इसका साड़ा फ्लिवर्ट पानी में आना चाहिए अब हमने लिया है कच्छी वाली हल्दी हल्दी को भी हम ग्रेडर की मदब से खीश लेंगे शबको पता है हल्दी में इंटेवेटी करता है खांसी जुपाम के लिए बहुत ही बढ़िया और भी है बोटी में दर्द हो तो भी हम हल्दी खाते हैं कॉफ हो उसमें भी फायद करता है अगर आपके पास कच्छी वाली हल्दी नहीं है तो घडु में शुख्षी हल्दी पाऊडर डाल सकते हैं हमने हल्दी को ऑड़ेडु किया अब इसमें हम डालेंगे तूलसी पथा तूसी पत्त्त सबके घड़ में एवलेबल होता है अगर आपको छोटी वाली तू दालेंगे यानि की जैगरी हम सारे इंग्रिएंट को अच्छे से उबलने देंगे आप देख सकते हैं अपने काढ़ा में अच्छा सा उबाल आ चुका है अब हम काढ़ा को ढगके 10-15 मिनट तक श्लू फ्लेम पे पताएंगे तभी सारे शामगरी का फ्लेवर पानी में तो हमें फ्लेम स्लो कर देना है और कभर करके इसे 10-12 मिनट तक उबलने देना है बारा मिनट हो चुके हैं चलिए अपना काढ़ा चेक कर लेते हैं तो अगर आप चाहें तो काढ़ा का एश्टीम भी ले सकते हैं इससे इंस्फेक्शन जल्दी कर जाता है तो ऐसे धकन को आ आप टेरा कर सकते हैं और जो इस टीम निकल रहा है उसको ऐसे ऐसे करके अपने फेस पे ले सकते हैं इससे बहुत जल्दी इंस्फेक्शन कर जाता है तो काढ़ा तैयार है चलिए हम इसे छान लेते हैं फ्लेम को हम आउफ कर लेंगे और इसे छान लेंगे तो हमने चार जन तो फ्रेंज आपने देख लिया आगरवेदिक काठा बनाना कितना आशान है और इसमें से हम बच्चों को आधा गलाश दो शाल के शिशू को चार से पांच चम्मच दे सकते हैं ये काठा सभी के लिए फाइदे मंद है और इसे हम शिप करके पीएंगे तो और ज्यादा होनी चाहिए तो फ्रेंज इस काठा को आप भी बनाएए अपने यूमिनीटी को बढ़ाएए अगर अच्छी लगे तो मेरी सेनल को लाइक शब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए धन्यवार